आज के इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि आप डीवीयस बैंक में एक सेविंग काउंट करना चाहते हैं तो यहां पर आप कोई बात क्लियर कर दे कि डीवीयस बैंक में कोई भी जीरो बैलेंस का एकाउंट नहीं होता इसमें जो है तो आपको 10,000 रुपए मंतल करना पड़ेगा इसके साथ ही अगर आप डीवीयस बैंक में आपके आधार काट से मोबाइल लंबर लिंक होना चाहिए और डागुमेंट्स की बात कर लें तो आपके पास आधार काट मोबाइल नंबर इमेल आडिये सारी चीज़ें होनी चाहिए और जो एकाउंट ओपिन करने के लिए अडिये साथ टे देवीयस बैंक में ऑनणरीं इकांट ओपिन करने के लिए आपके डिजी बैंक मुबाइल एक अधी एक्सेस करने के लिए अ पर लोकेशन करें है। यहाँ पर yes I am in पर क्लिक करेंगे उसके बाद जितने भी आपसे पर्मिशन मांगता है शभी पर्मिशन आप इलाओ करेंगे यहाँ पर देखिए open saving count और यहाँ पर get a personal loan यहाँ से आप जो है तो saving count open कर सकते हैं saving count अगर आप open करेंगे 10.000 रुपे average आपको balance maintain करना पड़ेगा तो यहाँ पर account open करेंगे इस पर आप click करेंगे और यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको इसके feature बताय जा रहे हैं जैसे यहाँ पर 10.000 आपको fund maintain करना पड़ेगा mutual fund में investment कर सकते हैं zero fees के साथ और यहाँ पर paperless आप same day transfer भी करते हैं link manage करते हैं अपने bank account को और यहाँ पर 4800 रुपे आपको big vast kit में यहाँ पर saving करने को मिल जाएगा यहाँ पर बताया गया है कि आप अपना pen card अधार card ready रखेंगे उसके बाद यहाँ पर आप continue option पर click करेंगे continue करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको Mr. Mrs. choose कर लेना है यहाँ पर आपको अपना full name देना है और उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको data forth मिल जाएगा यहाँ से आप अपना data forth confirm करेंगे next वाले option पर click करेंगे यहाँ पर mobile number मिल जाएगा तो यहाँ पर आप अपना mobile number डालेंगे नीचे यहाँ पर मिल जाएगा email address यहाँ पर email address डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर अपना email address रेंटर confirm करेंगे referral code यहाँ पर आपको video के display में मैंने शो कर दिया और आपको video के description box में भी referral code मिल जाएगा यह referral code यहाँ पर डालेंगे उसके बाद next वाले option पर आप click करेंगे जिसे आप next करेंगे तो आपके number पर OTP से इन रिखे जाएगा उस OTP को आपको यहाँ पर डालना है उसके बाद next वाले option पर आपको click कर देना है next करने के बाद यहाँ पर आपको अपना username और password सेट करना होगा username जो है तो आपका net banking के लिए होता है तो यहाँ पर आपना username सेट करेंगे यहाँ पर username आप अपना alpha numeric सेट करेंगे alpha weight numeric number दोनों होना चाहिए उसके बाद नीची हाँ पर आप अपना password डालेंगे पासवर्ड भी आपका alpha numeric होना चाहिए alpha weight numeric number special character 3 इनक्लूड होने चाहिए और 6 character से लेकर 20 character के बीच पर होना चाहिए और उसके बाद आप submit वाले option पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर देखिए username is taken यहाँ पर username अगर अगर अवलेवल है तो ठीक है दर्वाई यहाँ पर आपको दूसरा username डालना है उसके बाद यहाँ पर आपको submit वाले option पर क्लिक कर देंगे जैसे आप submit कर देंगे तो आपको login credential create हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी details verify करा नहीं है यहाँ पर बोला जा रहा है as per regulation यहाँ पर आपका pin card अधार कार्ट के साथ लिंक होना चाहिए तो यहाँ पर अपना चुए तो pin card का number डालेंगे यहाँ पर next value option पर click करेंगे जैसे अगर आपके पास pin card का number नहीं है तो यहाँ पर account open नहीं कर पाएंगे उसके बाद यहाँ पर आपको अधार number या फिर virtual ID number डालना है तो अगर आपके पास virtual ID number है तो virtual ID number डालेंगे अधार number है तो आधार number डालेंगे term and condition accept करेंगे I agree वाले option पर आप click करेंगे जैसे आप I agree करते हैं तो आपके आधार कार्ट फे जो हुआ लंबर लिंक रहता है उस पर OTP से लिए जाता है उस OTP को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको next वाले option पर click कर देना है जैसे आप next करेंगे तो यहाँ पर different address डालना है यहाँ पर कुछी selected cities पर यहाँ पर available रहता है account opening तो यहाँ पर आप city change करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको occupation देना है आप क्या करते हैं जैसे यहाँ पर service है आपका private sector, public sector या फिर professional तो यहाँ पर डालेंगे उसके बाद यहाँ पर आपकी income आ जाएगी source of income तो यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ पर आपको income कितनी आपकी हो जाते है यहाँ पर डाल देंगे financial assets कितना है यहाँ पर डाल देंगे single या फिर married यहाँ पर डालेंगे यहाँ पर father name, mother name उसके बाद material status आपको डाल देना है आप single या फिर married या फिर आपका divorce हो चुगा यहाँ डालेंगे उसके बाद submit वोले option पर click करेंगे उसके बाद nominee add करनी है तो add nominee now पर click करेंगे nominee किसको बनाना है mother को बनाना है तो mother को डालेंगे यहाँ पर full name डालेंगे जिसको भी आप nominee बनाना चाहते हैं तो आप अपने मन से नॉमिनी उसको बना सकते हैं नॉमिनी का यहाँ पर आपको data forth confirm करना है सबसे पहले यहाँ पर year मिल जाएगा तो यहाँ पर year पर आएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आप जो है तो year choose करेंगे उसके बाद यहाँ पर ऐसे आप monthy school कर सकते हैं यहाँ पर मंती स्कूल करेंगे, डेट पर क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे, डेटा फॉर्थ आ जाए, और उसके बाद नेक्स्ट वाले अप्शन पर आप क्लिक करेंगे, जैसे आप नेक्स्ट करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपके सामने और यहाँ पर आप Continue option पर क्लिक करेंगे जैसे आप Continue करते हैं तो यहाँ पर Termin Condition आ जाएगी यहाँ पर आप Termin Condition रीट करते हैं तो और यहाँ पर आप स्कूल करेंगे ऐसे आप Termin Condition रीट करते हैं एक्सेप्ट वाले option पर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे जैसे एक्सेप्ट क करेंगे तो यहाँ पर देखे आपको मिल जागा वीड Data branch आप वीडियो call के थू जिक करसकते हैं चेकंट या फिर ब्रांच के तुरू बिक तक है वीडियो कॉल करना है तो यहाँ पर 5 minute का time लगे गा और यहाँ पर Monday-to यहाँ पर Saturday, 9 am 9.30 am to 5.30 pm तक आपको करना है second fourth Saturday यहाँ पर आपको bank holiday account नहीं होगा तो यहाँ पर video call करना है तो video call पर click करेंगे यहाँ पर आपको reference number मिल जाएगा तो video verification के लिए यहाँ पर आपको video verification start करना है आपको अपना pin card ready रखना है start video call वाले option पर आपको click करना है उसके बाद आप net banking पर redirect हो जाएंगे यहाँ पर आपको अपना user ID password डालकर login करना है तो यहाँ पर जैसे मेरा iPhone device था तो मैंने यहाँ पर safari version पर मैंने यहाँ पर paste कर दिया और यहाँ पर देखें यहाँ पर बताया गया है कि video क्यों करने से पहले क्या instruction है यहाँ पर आपको जो internet connection है अच्छा होना चाहिए आपको अपना original pin card अपने साथ रखना है आपको फोटो लेगना है अपने location पर आपको फोटो यहाँ पर आपको camera microphone को एक्सिस करने के लिए permission लाव करेंगे जिसके नाम से video की count रहेगा उसी को video की वासी complete करने है और यहाँ पर आपको बताया गया है कि sun glass या फिर head या फिर face mask वेगर आपको नहीं use करना है तो यहाँ पर आपको proceed वाली option पर क्लिक कर देना है यहाँ पर please do not press back button या फिर move away यहाँ पर आपको back button प्रेश नहीं करना है तो ना तो आपको कहीं भी इस session को close करना है थोड़ा आपको wait करना है और जैसे यहाँ पर देखिए आपको pen card दिखाना होगा यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो मिनट का time लग गया है दो मिनट में एप्रोक्स हमें जो है तो एजेंट कनेक्ट हो जाएंगे और उसके बाद हमारी वीडियो के वाई सी complete करेंगे और यहाँ पर जैसे आपके एजेंट कनेक्ट हो जाएंगे त पर आपको क्लिक करना है और आपसे permission मागेगा तो यहाँ पर microphone और camera को access करने के लिए यहाँ पर permission allow करेंगे और जैसे आप permission allow करेंगे तो agent आपसे connect हो जाएंगे in your video kvc rm i'll be assisting you to complete your video kvc process jee sir kindly you have your original physical pancard with you sir jee sir kindly you have your original physical pancard kindly show the pancard through your bank camera sir okay sir press the blue color button your bank camera okay okay sir turn your pancard back side sir okay kindly come to the front camera jee sir kindly follow the instructions don't move away from the camera don't speak with any other person don't make any phone calls during this process to begin the process kindly share your location further you have to click that green color button which is on your left जैसे आपकी वीडियो के वाइस ही complete हो जाएगी तो यहाँ पर देखिए आ जाएगा thank you for your time we will process your request और यहाँ पर two working days का time लगता है confirmation के लिए और जैसे आपकी वीडियो के वाइस ही successful हो जाएगी two working days के अंदर तो आपका एकाउंट successfully open हो जाएगा अगर आपकी वीडियो के वाइसी यहाँ पर two working days के अंदर reject हो जाती है तब आपको branch या फिर agent के तुरू आपको fingerprint के तुरू अपनी KYC कम्प्लीट करानी पड़ेगी तो यहाँ पर इस तरीके से दोस्तों आप वीडियो के वाइसी अपनी कम्प्लीट करा सकते हैं और जैसे आपकी वीडियो के वाइसी कम्प्लीट होगी तो आपका एकाउंट successfully open हो जाता है तो इस तरीके से तो आ वीडियो के वाइसी के तुरू अपनी कम्प्लीट करा सकते हैं अगर वीडियो के वाइसी अगर नहीं होती है तो आपको branch visit करना पड़ेगा आई होप दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपका भी पसंद आए होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजे अपने फ्रेंड की सब्सक्राइब करिए मन में कोई डौट का प्राब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स करते हैं इस्टाग्राम पर फालूगर के मावी में असेस करते हैं नीले094 थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं नेक्ष वीडियो में न्यूट आपके साथ तक तक लिजें टेक के प्रेंगर